बच्चों, व्यावसायिक जोखिम आपने जाना। आइए अब हम इसके आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि बाजार की स्थिति का जोखिम पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो बच्चों देखो, बाजार को जो है ना वो दो भागों में विभक्त किया जाता है। पहला भाग जो होता है वो एकाधिकार बाजार होता है और जो दूसरा भाग जो होता है इसका वो प्रतिस्पर्धा बाजार होता है। अगर हम एकाधिकार बाजार की बात करें तो मतलब मोनोपोली, इसे इंग्लिश में मोनोपोली कहते हैं। इसमें क्या होता है कि इसमें प्रतिस्पर्धी नहीं रहते हैं और इसमें क्या होता है, अगर प्रतिस्पर्धी नहीं रहेंगी तो बाजार जो क्या होगा कि एज इट इज़ चलेगा। वहाँ पे जो है वह व्यक्ति केवल मार्केट में है जो जिसके पास सामान है, उसके पास कोई प्रतिस्पर्धी नहीं है। तो इस स्थिति में विद्वानों का मानना यह है कि जो बाजार की में जो जोखिम की स्थिति है वो इस समय कम होती है कंपैरेटिवली प्रतिस्पर्धात्मक बाजार के। मतलब जब लोग बाजार में ज़्यादा आते हैं, जैसे कि आप डे टू डे लाइफ में देखते हैं, आप अपनी क्लास में ही देखिए, अगर कंपटीशन ज़्यादा है तो क्या होता है वहाँ पे हर बच्चा बहुत मेहनत करता है आगे आने की। वैसे अगर हम मार्केट में बात करें तो वहाँ पे हर व्यवसायी कोशिश करता है, प्रयास करता है कि मार्केट में बने रहे, अपने प्रोडक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा सेल करे और जो अपना दूसरा प्रतिस्पर्धी है किसी तरीके से उसके मार्केट को कैप्चर कर ले, उसके जो कस्टमर्स हैं या उसके जो उपभोक्ता हैं वो उपभोक्ता को भी वो क्या अपनी ओर आकर्षित करें और क्या करें, उससे जो लाभ है वो अर्जित करें। तो इस स्थिति में क्या हुआ, जोखिम की स्थिति बढ़ जाती है। तो बच्चों इस तरीके से हमने जाना कि बाजार की स्थिति का जोखिम पर क्या प्रभाव पड़ता है। दो तरीके से हमने बाजार को डिवाइड किया और वहाँ पर जोखिम कितना है वो जाना। अब हम आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक की ओर। नेक्स्ट टॉपिक कहता है इस चैप्टर का कि व्यावसायिक जोखिम के कारण, what are the causes of business risk. अब देखिए बच्चों, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, व्यावसायिक जोखिम के चार कारण यहाँ दर्शाए गए हैं। पहला कारण कहता है प्राकृतिक कारण, दूसरा है मानवीय कारण, तीसरा है आर्थिक कारण और चौथा है भौतिक कारण। अब बच्चों अगर हम एक एक करके इसको समझें तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे प्राकृतिक कारण से। आप जैसे कि प्राकृतिक कारण इस शब्द से अच्छे से समझ सकते हैं कि इसमें जो भी चीज़ें होंगी नेचर से रिलेटेड होगी, मतलब इसमें मनुष्य का कोई कंट्रोल नहीं है, है ना। मतलब मनुष्य इसके लिए जिम्मेदार नहीं हो सकता या मनुष्य उसको क्या कर सकता है, एक लिमिट तक ही सुधार सकता है, लेकिन जिस समय वो सामने आएगी समस्या उस समय मनुष्य को उन समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। अब ये कौन सी समस्याएं हो सकती हैं बच्चों?
आप जैसे देख सकते हैं भूकंप आता है, ज्वालामुखी आता है, तूफान आता है, महामारी आती है, तो ये जो सारी समस्याएँ हैं ये किस में आएंगी? प्राकृतिक कारणों में आएंगी। तो बच्चों आइए हम एक एक करके कुछ प्राकृतिक कारणों के बारे में चर्चा करते हैं और देखते हैं। जैसे कि पहला आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें लिखा है भूगर्भ में होने वाले परिवर्तन यानी जियोलॉजिकल चेंजेस। जैसे कि आप देखते हैं कि भूगर्भ में जब परिवर्तन होते हैं तो कभी-कभी क्या होता है कि ये नुकसान पहुंचाते हैं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है ये मनुष्य को लाभ भी पहुंचाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि तेल के जो कुएं होते हैं वो सामने आ जाते हैं, या कोई खान जो होती, कोयले की खदान सामने आई, या डायमंड जो स्टोन्स रहते हैं उसकी खदान भी सामने आती। तो इस तरीके से कभी-कभी क्या होता है, ये जो कारण है, ये जो रीज़न अपने पहले पहले नंबर पे डिस्कस कर रहे हैं, ये क्या करते हैं, सबसे पहले कभी-कभी रिस्क जनरेट करते हैं, मनुष्य प्रजाति को क्या करते हैं, हानि पहुंचाते हैं, और कभी-कभी ये लाभ भी पहुंचाते हैं। हम दूसरे कारण की चर्चा करेंगे, मौसमी परिवर्तन यानी सीजनल चेंजेस। अब जैसे कि तूफान आ गया, ठीक है, गर्मी में अचानक कुछ दिनों बाद खूब गर्मी पड़ रही, खूब गर्मी पड़ रही, अचानक सीज़न चेंज हुआ और तूफान आ गया, कहीं बाढ़ आ गई, ठीक है, अचानक महामारी फैल गई। तो इस तरह के जो चेंजेस आते हैं वो सीजनल चेंजेस के अंतर्गत आते हैं। फिर बात आती है अन्य प्राकृतिक प्रकोप, अदर नेचुरल कैलामिटीज़। इसमें अभी एक अच्छा उदाहरण आपने कुछ दिनों पहले सुना होगा या अक्सर सुनते हैं कि टिड्डी दल का जो होता है वो फसल पर आ, हमला हो जाता है, वो लोग क्या करते हैं, फसल को खाने लगते हैं। तो ये एक प्रकार का अन्य प्राकृतिक प्रकोप है। इसके अलावा दूषित गैस का फैलना या फिर आप कह सकते हैं बिजली गिरना, तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये अन्य प्राकृतिक प्रकोप या अदर नेचुरल कैलामिटीज़ के अंदर आती है। तो बच्चों ये जो तीन थे वो प्राकृतिक कारण थे। आइए हम देखते हैं कि अब मानवीय कारण क्या हो सकते हैं। अगर हम मानवीय कारणों की चर्चा करें तो इसके लिए पूर्णतः कौन जिम्मेदार है? मानव। अब मानव ऐसे क्या-क्या चीज़ें करता है जिससे कि व्यवसाय में जोखिम उत्पन्न होता है? चोरी करना, कालाबाजारी करना, मुनाफाखोरी करना, घूसखोरी करना, ठीक है, कस्टमर्स या उपभोक्ताओं को बितकाना, और ऐसे कई कारण होते हैं जो कि मानव द्वारा किए जाते हैं और वो व्यवसाय में क्या करते हैं, जोखिम को उत्पन्न करते हैं। आइए हम इन कुछ जोखिमों को कुछ बिंदुओं के माध्यम से समझते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये पहला बिंदु है, वो कहता है कर्मचारी एवं ग्राहकों की बेईमानी, dishonesty of employee and customers.
आप जैसे जानते होंगे कि कुछ लोग जो कंपनी में काम करते हैं, कई बार ये समस्याएं सामने आई हैं, वो क्या करते हैं कि कंपनी के प्रोडक्ट्स को जो अगर उनके अंडर में है तो वो क्या करते हैं, उनको बेच देते हैं अंदर ही अंदर और उनका कोई क्या स्टॉक मेंटेन नहीं करते हैं। क्या इसमें क्या होगा, कंपनी को तो लॉस हुआ, लेकिन उन्होंने क्या किया, अपने फ़ायदे के लिए ये किया और इससे क्या होता है, कंपनी को बहुत बड़ा नुकसान का सामना करना पड़ता है। तो इस तरीके से आप कर्मचारी एवं ग्राहकों की बेईमानी को समझ सकते हैं। और ग्राहकों की बेईमानी को क्या समझ सकते हैं, मान लीजिए मैं एज ए कस्टमर मैंने एसी लिया, ठीक है, उस समय वो एसी ठीक था, एसी चल रहा है, लेकिन मान लीजिए मैंने ऐसा कुछ किया या मेरी वजह से वो एसी ख़राब हो गया, लेकिन मैंने क्या कंप्लेन कर दी कि आपका एसी शुरू से ख़राब है और इसमें क्या हो गया, कंपनी को क्योंकि वो वारंटी पीरियड में है तो कंपनी क्या करेगा, उसको रिप्लेस करेगा या उसको रिपेयर करने की कोशिश करेगा। तो दोनों ही स्थितियों में क्या कर रहा है, ग्राहक जो है वो कंपनी के साथ क्या कर रहा है या व्यवसाय के साथ चीट कर रहा है। तो इस स्थिति में जो पहला बिंदु आप देख रहे हैं कि कर्मचारी एवं ग्राहकों की बेईमानी, इसको आप समझ सकते हैं। हम दूसरे बिंदु की ओर आगे बढ़ते हुए समझते हैं कि दूसरा बिंदु क्या कहता है। दूसरा है मनुष्यकृत कारण यानी मैन मेड कॉजेस। अब मनुष्यकृत कारण क्या हो सकते हैं, धरना देना, बंद करना। अब इसमें क्या होता है, जब ऐसी स्थितियां उत्पन्न होती हैं तब क्या होता है, आर्थिक नुकसान होता है देश को। अब आपने किसान आंदोलन सुना ही होगा, ये जो इतने दिनों से किसान आंदोलन चलता आ रहा है, जिस भी कारण से चलता आ रहा है, अब इन चीज़ों से देश को की आर्थिक स्थिति को कितना नुकसान हो रहा होगा। तो इस तरह के जो बंद हैं, धरना प्रदर्शन है, इन सब से क्या करना चाहिए, बचना चाहिए, ताकि व्यवसाय में हमेशा उन्नति होती रहे और हमारा जो देश है वो आर्थिक रूप से मजबूत बनते रहे। हम आगे बढ़ते हुए तीसरे बिंदु को देखते हैं, वो है हड़ताल, तालाबंदी एवं घेराव। बच्चों, इन शब्दों से आप अच्छी तरह वाकिफ़ हैं कि क्या होता है, हड़ताल कर लेते हैं, तालाबंदी कर देते हैं और घेराव करते हैं। तीनों ही स्थितियों में पूरी तरीके से मैन्युफैक्चरिंग यूनिट या प्लांट या किसी ऑफिस का काम क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। अब जब काम ही बंद हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, व्यवसाय भी बंद हो जाएगा। और जब व्यवसाय बंद हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, व्यवसाय को आर्थिक रूप से नुकसान का सामना करना पड़ेगा। तो ये जो तीसरा बिंदु था ये मानवीय कारण है। चौथा बिंदु या चौथा मानवीय कारण हम देखते हैं वो है असावधानी के कारण जोखिम, रिस्क ड्यू टू केयरलेसनेस। ऐसे कई कार्य होते हैं जो एक प्लांट के अंदर कभी किए जाते हैं मानव के द्वारा, जिससे कि क्या होता है, बहुत बड़ी मात्रा में नुकसान हो जाता है। मान लीजिए आप स्टॉक की ही बात करें, वेयर हाउसिंग की ही बात करें, अब जो प्रोडक्ट रखे हुए हैं जिस तापमान की उसको ज़रूरत है किसी प्रोडक्ट, पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए, अगर वो टेम्परेचर ही उसको नहीं दिया गया तो पूरा प्रोडक्ट ख़राब हो जाएगा।
इसके अलावा किसी मशीन, कोई मशीन चल रही है, अब उसे टाइम टू टाइम क्या है रिपेयरिंग की या सर्विसिंग की ज़रूरत है, और इस समय अगर उसको प्रॉपर सर्विसिंग नहीं दी गई, जबकि मनुष्य प्रजाति एज अ लेबर वहाँ काम कर रही है, एज अ फोरमैन इंचार्ज वहाँ काम कर रही है, एज अ सुपरवाइज़र वहाँ काम कर रहे हैं, एज अ मैनेजर वहाँ काम कर रहे हैं, अगर वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ या उत्तरदायित्व को पूरी तरह से या अच्छी तरीके से नहीं निभाएंगे तो इस तरह के जोखिम जो है एक व्यवसाय को उठाने पड़ते हैं। तो बच्चों इस तरीके से हमने मानवीय कारण देखा कि मा, किन मानवीय कारणों के कारण एक व्यवसायी को जोखिम का सामना करना पड़ता है। आइए हम अगले कारण की ओर चलते हैं जो कि है आर्थिक कारण, जिसे कहते हैं इकोनॉमिकल कॉज। अब ये क्या हो सकते हैं? देखिए कुछ सिचुएशंस ऐसे होती हैं कि कस्टमर्स जो होता है कुछ दिन बाद क्या हो जाता है, उसकी जो रुचि होती है उस प्रोडक्ट में वो ख़त्म हो जाती है। इसके अलावा क्या हो सकता है, जो बाज़ार है वो कभी तेज़ी काल में होता है, कभी क्या होता है उसकी जो गति है वो धीमी हो जाती है। ठीक है, इसे हम कहते हैं बूम का पीरियड या डिप्रेशन का पीरियड, दोनों ही स्थितियाँ उत्पन्न होती हैं। कभी ऐसा होता है कि प्रतियोगिता में मार्केट में जो है कंपटीशन में वृद्धि हो जाती है, या कभी ऐसा होता है सरकार के जो व्यावसायिक नियम होते हैं वो बदल जाते हैं। तो ये जो कारण है ये कभी-कभी एक व्यवसायी के लिए जोखिम का कारण बन जाते हैं। हम आगे बढ़ते हैं अंतिम कारण की ओर, जिसे हम कहते हैं भौतिक कारण। अब भौतिक या फिजिकल कॉज क्या हो सकते हैं बच्चों? मान लीजिए किसी प्लांट में मशीनें लगी हुई हैं, अब वो मशीनें चल रही हैं, लेकिन क्या हो रहा है समय के साथ साथ टेक्नोलॉजिकल चेंजेस आ रहे हैं, अब वो मशीनें आउट ऑफ डेट हो गई, तो क्या करना पड़ेगा, उन मशीनों को रिप्लेस करना पड़ेगा। तो इस स्थिति में क्या हो जाएगा, इस स्थिति में होगा कि वो पूरी मशीनें चेंज, अब वो ये जो होता है, अब इतनी महंगी मशीनों का, इतनी पुरानी मशीनों का जो काम करें उनका क्या करें, समस्या ये है। तो इस तरह के जो कारण उत्पन्न होते हैं वो फिजिकल कॉजेस के या भौतिक जोखिम के कारण बनते हैं। तो बच्चों इस तरीके से हमने जो है व्यावसायिक जोखिम के कारणों को अच्छी तरीके से समझा है। हम अगले बिंदु की ओर बढ़ते हैं जो कि है व्यवसाय में लाभ का योगदान या भूमिका, role of profits in business. आइए इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं कि इस कॉन्सेप्ट में क्या कहना चाहते हैं। अब मुझे आपसे एक प्रश्न पूछना है कि आप व्यवसाय में लाभ से क्या समझते हैं या लाभ का व्यवसाय में क्या योगदान है, क्या आप बता सकते हैं?
जी बिल्कुल आप सही सोच रहे हैं कि बिना लाभ के व्यवसाय की कल्पना ही नहीं की जा सकती। व्यवसाय किया ही इस उद्देश्य से जाता है कि लाभ अर्जन किया जा सके, लेकिन क्या लाभार्जन की भी कोई सीमा होती है या लाभार्जन अनिश्चित रूप से किया जाना चाहिए? ये सब जो पॉइंट्स हैं हम आगे चलकर डिस्कस करते हैं। आइए एक परिभाषा देखते हैं जो कि प्रोफेसर रॉबिन्स ने दी थी। उनके अनुसार लाभ आर्थिक क्रिया के लिए प्रेरणा शक्ति है। अब जैसे कि प्रोफेसर रॉबिन्स ने कहा कि लाभ जो है आर्थिक क्रिया के लिए प्रेरणा शक्ति है, मतलब एक मोटिवेटर की तरह कार्य करता है। किसी भी व्यवसाय के लिए जो लाभ है वो एक मोटिवेटर की तरह कार्य करता है। वो तभी मोटिवेट होता है और मन लगाकर का काम करता है और अपनी सारी शक्ति झोंक देता है उस व्यवसाय के लिए जब उसे वो लाभ प्राप्त होता है। इन केस अगर उसे लाभ प्राप्त नहीं होता तो वो थोड़ी देर के लिए डिमोटिवेट होता है, लेकिन पहले जो उसने लाभ अर्जित किया है वह उसके स्मरण शक्ति में रहते हैं, हमेशा उसके स्मरण पटल पे रहता है और वह चाहता है कि वो लाभ हमेशा उसको प्राप्त हो। तो यह एक प्रेरणा शक्ति की तरह कार्य करता है, एक प्रेरक की तरह कार्य करता है, एक मोटिवेटर की तरह कार्य करता है। जैसे कि आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि जो व्यवसाय है उसका प्रथम उद्देश्य क्या होना चाहिए। हम अभी तक क्या डिस्कस करते आ रहे हैं कि प्रथम उद्देश्य सेवा होना चाहिए और द्वितीय उद्देश्य क्या होना चाहिए, वो निश्चित रूप से लाभ ही होना चाहिए। आइए बच्चों एक और परिभाषा देखते हैं अल्बर्ट राइस की। उनके अनुसार ऐसी व्यावसायिक संस्थाएं सेवक के लिए उत्तम बीज बोती हैं, वे निश्चित ही स्थायी ख्याति की उत्तम फसल काटती हैं। कुल मिलाकर के अगर हम इस कॉन्सेप्ट को जानें तो लाभ अर्जन बहुत ज़रूरी। जो हम मैंने दो क्वेश्चन आपसे पूछे थे या दो प्रश्न आपसे पूछे थे कि लाभ अर्जित करने का मानक या स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए, कितना लाभ अर्जन करना है, तो उसका उत्तर यही है कि व्यवसाय की जो का जो प्रथम उद्देश्य होता है वह उद्देश्य होता है सेवा करना और द्वितीय उद्देश्य क्या होता है, लाभ प्राप्त करना। आइए हम दो इसके लिए स्टेटमेंट्स आए हैं, हम उन दो विचारधाराओं पर चर्चा करते हैं कि ये जो दो विचारधाराएँ हैं वो क्या कहती हैं। पहली विचारधारा जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो है अधिकतम लाभ के पक्ष में। अब इस पक्ष में जो है professor Friedman, doctor Joel Dean, professor Pigou, इन सबने समर्थन किया है।
प्रोफेसर रेल्फ ने कहा है कि लाभ व्यावसायिक क्रिया का नवजीवन स्रोत है। अब जैसे कि लाभ बहुत ज़रूरी है किसी भी व्यवसाय को बढ़ाने के लिए या किसी भी व्यवसाय की उन्नति के लिए या व्यवसायी को व्यवसाय में बनाए रखने के लिए। अब अधिकतम लाभ के पक्ष में आइए हम कुछ तर्क देखते हैं कि क्या तर्क दिए हैं कुछ विद्वानों ने। उनके अनुसार व्यवसाय की ओर आकर्षित करता है कौन? लाभ। लाभ जो है व्यवसाय की ओर व्यवसायी को आकर्षित करता है। वह आर्थिक और मानव कल्याण का आधार होता है। लाभ जो है व्यवसाय की सफलता का मापदंड होता है और जब लाभ की बात आती है तो वहाँ पे अपने आप मितव्ययता की बात आ जाती है कि जो रिसोर्सेस हैं, जो संसाधन हैं हमारे पास या अवेलेबल हैं, उन रिसोर्सेस को कितना पूरा अच्छी तरीके से उसका यूटिलाइजेशन हो सके, उसको अच्छी तरीके से उपयोग में लाया जा सके और क्या किया जा सके, उसका वेस्टेज ना हो। ये जो होता है यह एक निर्णय का भी आधार होता है। इसके अलावा आप बात करें तो जो लाभ होता है वो पूंजी के निर्माण का भी आधार होता है या उसको प्रोत्साहित करता है। जो लाभ है व्यवसाय के विस्तार और उसके विकास पे बहुत महत्वपूर्ण योगदान देता है और लाभ जो है भौतिक सुख सुविधाओं को क्या करता है, बढ़ाता है। उसके लिए क्या करता है, लाभ अपना एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और लाभ जो है व्यापार के कार्य कुशलता का एक मात्रक होता है, एक स्टैंडर्ड होता है। यह मतलब इन तर्कों से आप स्पष्ट है कि लाभ जो है अगर कोई व्यवसायी कमा रहा है तो वह लाभ उसके लिए क्या-क्या तर्क दर्शाता है। आइए हम इसी बेसिस पे दूसरा तर्क देखते हैं कि दूसरा तर्क क्या है। हम दूसरा तर्क देख रहे थे, दूसरा जो तर्क है वो है कि अधिकतम लाभ अर्जित करने के विपक्ष में। अब देखिए, ये जो हमने चर्चा की कि अधिकतम लाभ के पक्ष में जो विचारधारा हमने चर्चा करी, उसके विपरीत अब हम ये चर्चा कर रहे हैं। इस चर्चा के अंतर्गत हम देखते हैं कि लाभ अधिकतम अर्जित कितनी करनी चाहिए और अधिकतम लाभ अर्जित करने से क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं। तो आइए एक डेफिनेशन देखते हैं या एक परिभाषा देखते हैं जो कि प्रोफेसर कार्ल मार्क्स के शब्दों में है। उनका कहना है कि अधिकतम लाभ जो है उसे डाका कहा जाता है। और एक परिभाषा देखते हैं सर प्रोफेसर बर्नार्ड के शब्दों में। उनका कहना है कि पूंजीवाद में आत्मा नहीं होती, पूंजीपतियों की अभिलाषा लाभ तथा उनका ईश्वर क्या कौन होता है, स्वर्ण होता है। कुल मिलाकर बच्चों अगर हम इस विचारधारा के कॉन्सेप्ट को समझें तो उनका कहना ये है कि अधिकतम लाभ अर्जन करते समय क्या होता है कि जो व्यवसायी है पूरी तरह वो अपने ऊपर कॉन्सेंट्रेट हो जाता है, किस तरीके से लाभ अर्जित किया, वो क्या भूल जाता है, अपनी जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सामाजिक उत्तरदायित्व है, उनको वो क्या हो जाता है, भूल जाता है या उसको दरकिनार करने लगता है। आइए अब हम इनके इस जो विचारधारा है उस पर कुछ तर्कों को देखते हैं। अगर हम देखें तो जो अधिकतम लाभार्जन करते हैं वो समाज में शोषण और वर्ग संघर्ष को उत्पन्न करते हैं। इसके अलावा जो कर्मचारियों एवं ग्राहकों की उपेक्षा होती है, क्योंकि क्या होता है, पूरी तरह वो व्यवसायी क्या होता है, कॉन्सेंट्रेटेड हो जाता है प्रॉफिट के लिए, वो अपने कर्मचारियों को भी रिस्पेक्ट नहीं करता, मतलब सम्मान नहीं देता, उनके बारे में सोचता नहीं, अपने ग्राहकों को प्रायोरिटी नहीं देता। वो प्रायोरिटी किसको देता है, अपने जो है प्रॉफिट गेन को, यानी लाभार्जन को वो क्या करता है, प्रायोरिटी देता है। उस स्थिति में क्या होता है, कस्टमर जो है या उपभोक्ता जो है वो जैसे कि बाजार का राजा होता है, अगर ऐसी स्थिति उत्पन्न होगी कि कोई व्यवसायी अपने लाभ को प्रायोरिटी दे रहा है लेकिन अपने ग्राहकों को नहीं, तो क्या वो लाभ बहुत दिनों तक बिना अपने ग्राहकों को सम्मान दिए या उनकी नीड्स जो है, उनकी आवश्यकताएं जो हैं उनको ध्यान दिए वो पूरा कर सकता है? बिल्कुल नहीं। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, अगर वह यही कार्य करता रहेगा वह व्यवसायी, तो धीरे-धीरे वो अपने बिजनेस के डिप्रेशन स्टेट में चला जाएगा। तो ये चीज़ें, ये जो दूसरा तर्क है वो ये बताता है कि जो अधिकतम लाभ है वो व्यवसायियों में इतना ये भावना उत्पन्न कर देता है कि वो अपने कर्मचारियों या ग्राहकों की उपेक्षा करने लगता है। फिर वह मानवीय व समाज के मूल्यों का हनन करता है, समाज का नैतिक पतन होता है, इस वजह से समाज में अशांति व असंतोष की भावना उत्पन्न होती है। यह दृष्टिकोण वह अव्यवहारिक है। ठीक है, ये जो दृष्टिकोण है अधिकतम लाभ अर्जन करने का, ये जो दृष्टिकोण है वह बहुत ही अव्यवहारिक है। और इससे सबसे बड़ी बात क्या होता है, इससे कालाबाजारी बढ़ती है, इससे घूसखोरी बढ़ती है, इससे मिलावट बढ़ती है, इससे जो भ्रष्टाचार है, इस तरह का जो गलत काम है उनको प्रोत्साहन मिलता है और ये समाज को ये जो चीज़ें हैं, गलत प्रवृत्तियां हैं, ये दूषित करती हैं। तो बच्चों इस तरीके से हमने इन दो विचारधाराओं को समझा और उनको तर्कसंगत समझा। बच्चों अभी हमने क्या किया कि क्या अधिकतम लाभ कमाना व्यवसाय का लक्ष्य है, इसके लिए हमने दो विचारधाराएं देखी, एक इसके पक्ष में, एक इसके विपक्ष में। आइए हम एक अंतिम विचारधारा देखते हैं जिसे हम कहते हैं उचित लाभ की अवधारणा, the concept of fair profits. इसके अंतर्गत जैसे कि हमने अभी तक जाना कि या समझा कि प्रॉफिट जो है उतना ही किसी व्यवसायी को कमाना चाहिए जितना कि ज़रूरी है।
सामाजिक उत्तरदायित्व को नज़रअंदाज करना या समाज के अंतर्गत रहने वाले जो व्यवसाय में मदद करने वाले लोग हैं उनको नज़रअंदाज करना, उनके हितों को नज़रअंदाज करना एक अच्छे व्यवसायी का कर्तव्य नहीं है। तो इस कॉन्सेप्ट में हम वही चीज़ों को पढ़ते हैं या उन्हीं चीज़ों को जानते हैं जिनके अंतर्गत यह होता है कि किसी भी व्यवसायी का या व्यवसाय का पहला उद्देश्य जो होगा वो सेवा करना होगा। किसकी सेवा करना होगा? समाज सेवा। और दूसरा उद्देश्य क्या होगा उसका? लाभार्जन करना। आइए हम कुछ परिभाषाएँ देखते हैं। Sir professor Peter F Drucker के अनुसार, उनके अनुसार अधिकतम लाभ कमाना व्यवसाय का उद्देश्य नहीं हो सकता। दूसरी जो परिभाषा है वो प्रोफेसर उर्विक ने दी है, उनके अनुसार मुद्रा के पीछे भागना व्यवसाय नहीं है। आइए अब हम इसके पीछे के कुछ तर्कों को जानेंगे कि ऐसा इन विद्वानों ने क्यों कहा। देखिए बच्चों, क्या होता है, व्यवसाय को कायम और जीवित रखने के लिए क्या ज़रूरी है? लाभ कमाना ज़रूरी है, ठीक है। अब ये लाभ के पक्ष में है, लेकिन जो लाभ है उससे सामाजिक उत्तरदायित्व क्या होते हैं, उनको पूरा करना भी ज़रूरी है। उतना ही लाभ कमाना ज़रूरी है जो कि व्यवसाय के विकास और विस्तार में मदद करे। ये जो लाभ होगा वो नव परिवर्तन यानी इनोवेटिव वर्क या कि कोई इनोवेशन को मार्केट में लाने में मदद करे। साथ ही साथ कर्मचारियों का जो वेतन है या उनको जो हर महीने जो सैलरी दी जाने वाली है उनको देने में मदद करें। जो गवर्नमेंट के टैक्सेस हैं, सरकारी कर हैं, उनको पे करने में मदद करें। इसके अलावा व्यवसाय की कुशलता को हमेशा ध्यान में रखने में मदद करें। साथ ही साथ उचित जो लाभ होता है वो व्यवसाय की प्रतिष्ठा का प्रतीक मानक होता है। और एक व्यवसायी के लिए लाभ कमाना, उचित लाभ कमाना इसीलिए आवश्यक है क्योंकि उसको भविष्य के लिए कुछ निधि भी जमा करके रखनी पड़ती है, क्योंकि भविष्य में कब कैसा समय आएगा और उसको इस निधि की किस तरीके से आवश्यकता पड़ने वाली है, इसके लिए भी अपने दैनिक जीवन के खर्चों के अलावा भी क्या करना पड़ता है, उन्हें इन लाभों की आवश्यकता पड़ती है। अब हमने जैसे कि व्यवसाय के लाभ में योगदान में पहला देखा था कि क्या अधिकतम लाभ कमाना ज़रूरी है या व्यवसाय का लक्ष्य है, उसी में हम दूसरा स्टेटमेंट देखते हैं। दूसरा स्टेटमेंट कहता है प्रथम सेवा तथा फिर लाभ का सिद्धांत।
बच्चों, जैसे कि आप सर हेनरी फोर्ड को अच्छी तरीके से जानते होंगे या फोर्ड ब्रांड आपने बहुत अच्छी तरीके से सुना है। हाँ, बिल्कुल सही समझ रहे हैं आप। ये जो ब्रांड है आपने लग्जीरियस कार के लिए सुना हुआ है। ये कंपनी शुरू में उतनी बड़ी नहीं थी, जैसे कि हर व्यवसायी जो है एकदम क्या होता है, नीचे से स्टार्ट लेता है, बेस से स्टार्ट लेता है। उसी तरह हेनरी फोर्ड सर ने भी क्या हुआ, एकदम ग्राउंड लेवल से स्टार्टिंग की, लेकिन उनके बिजनेस करने का या व्यवसाय करने का तरीका क्या था, उनका जो एक स्टेटमेंट था या उनका लॉजिक था बिजनेस करने के प्रति कि पहला क्या करना है, सेवा भाव रखना है और दूसरा क्या करना है, प्रॉफिट कमाना है। इस प्रिंसिपल या इस सिद्धांत को पालन किया उन्होंने और इस सिद्धांत का पालन करते हुए उन्होंने क्या किया, अपने व्यवसाय को बढ़ाया, जिससे क्या हुआ, उनका व्यवसाय अब इतना बढ़ गया है कि आज वो एक जाने माने इंटरनेशनल ब्रांड के रूप में सामने आया है। ये जो उद्देश्य है उन्होंने अपने व्यवसाय में इस्तेमाल किया, जिससे उन्होंने समाज सेवा भी की, समाज के प्रति अपने उत्तरदायित्वों को भी निभाया, साथ ही साथ एक उचित मात्रा में लाभार्जन किया। तो ये था दूसरा स्टेटमेंट की प्रथम सेवा तथा फिर लाभ का सिद्धांत। हम तीसरे स्टेटमेंट की ओर आगे बढ़ते हैं। तीसरा स्टेटमेंट है सेवा द्वारा लाभार्जित करना, earning of profits by services. अब बच्चों, सेवा के द्वारा यानी अपने जो उत्तरदायित्व हैं उनको पूरा करना, किसके प्रति, समाज के प्रति, अपने समाज के प्रति जो भी उत्तरदायित्व हैं उनको एक व्यवसायी को पूरा करना, समाज को सेवा देना। उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि जब उपभोक्ता संतुष्ट होंगे, उससे क्या होगा, जब उपभोक्ता संतुष्ट होंगे तो वो उस व्यवसाय की तरफ जुड़े रहेंगे, उनके बॉन्डिंग जो होगी उस कंपनी से, उस कंपनी के प्रोडक्ट से हमेशा बनी रहेगी। तो इसके लिए क्या ज़रूरी है कि सेवा द्वारा लाभार्जन करना। आइए कुछ परिभाषाएँ देखते हैं जो कि कुछ विद्वानों के द्वारा दी गई है, जो कि आपकी स्क्रीन पर इस प्रकार है। Sir professor Peter F Drucker के अनुसार ग्राहक व्यवसाय की आधारशिला है, वह उसके अस्तित्व को बनाए रखते हैं। एक और परिभाषा देखते हैं प्रोफेसर हेनरी के अनुसार व्यवसाय में सेवा आवश्यक है, न कि लाभ। जो श्रेष्ठतम सेवा प्रदान करेगा वही लाभ पाएगा। अब बच्चों, अब तर्क ये जानना है कि इन जो हमने विचारधाराओं को जाना, इन विचारधाराओं को कौन से जो तर्क हैं वो संतुष्ट करते हैं। अब किस तरीके से हम सेवा द्वारा लाभार्जन कर सकते हैं ये जानना ज़रूरी है। कोई भी व्यवसायी कुछ बिंदुओं का पालन करते हुए सेवा द्वारा लाभार्जन कर सकता है। देखिए बच्चों, कुछ तो आप बहुत नॉर्मल ले सकते हैं। पहला है कि अपने प्रोडक्ट की क्वांटिटी को हमेशा मेंटेन रखना, आफ्टर सेल सर्विसेज देना, मतलब कोई आपका उत्पाद विक्रय हो गया है लेकिन अगर उस विक्रय होने के बाद उस उत्पाद में अभी भी समस्या है तो उस मैन्युफैक्चरर या व्यवसायी का कर्तव्य है कि अपने कस्टमर को या उपभोक्ता को आफ्टर सेल सर्विस देगा। इसके बाद ऐसी वस्तुओं का उत्पादन करना जो कि उपभोक्ताओं की आवश्यकता को पूरा कर सके, जो कि उनके खर्चों अर्थात जो कि उनके पॉकेट से रिलेटेड हो, मतलब ऐसी वस्तुएं होनी चाहिए जिसको उपभोक्ता आसानी से खरीद सके, ऐसी वस्तुएं भी होनी चाहिए। साथ ही साथ अपने उपभोक्ताओं के बीच क्या करना, एक डिवीजन क्रिएट करना और उस डिवीजन के माध्यम से क्या करना, उनके लिए क्या करना, प्रोडक्ट बनाना। जैसे कि मैंने आपको एक उदाहरण दिया था, मान लीजिए आप डिटर्जेंट ही लेते हैं तो डिटर्जेंट के आप तीन चार वैरायटी देखते हैं। आप क्या देखते हैं, एक बहुत बड़ा पैकेट आता है, फिर उसके बाद क्या आप देखते हैं कि एक एक किलो का पैकेट आता है, फिर आप देखते हैं कि वो डिटर्जेंट क्या होते हैं, सैशेज या पाउच में भी आते हैं। तो ये कंपनीज क्या करती हैं, अपने कस्टमर्स को या अपने उपभोक्ताओं की रेंज को बाइफर्केट कर देती हैं, अपने उपभोक्ताओं को बांट लेती हैं। सेम प्रोडक्ट को यानी सेम उत्पाद को उनके जिस परचेजिंग पावर में वो ले सकते हैं, मतलब उनका परचेजिंग पावर मतलब जिस तरह वो उस चीज़ को खरीद सकते हैं, उस उद्देश्य के लिए क्या करेंगे, अपने उत्पादों को अलग-अलग मानकों में वो क्या कर देते हैं, विभक्त कर देते हैं। तो बच्चों इस तरीके से कुछ सेवा दे करके क्या कर सकते हैं व्यवसायी, एक जो है लाभ को प्राप्त कर सकते हैं। इस स्थिति में क्या होगा कि वह व्यवसायी या वह कंपनी या वह ब्रांड जो होगा एक ब्रांड नेम बन जाएगा, एक सम्मान अपना मार्केट में कमाएगा, साथ ही साथ अपने कॉम्पिटिटर्स के बीच उसका एक विशेष स्थान होगा और वह इन सेवा के द्वारा लाभार्जन अच्छी तरीके से कर सकेगा। तो बच्चों इस तरीके से हमने व्यवसाय में लाभ के योगदान को जाना और समझा। बच्चों इस तरीके से हमने इस व्यवसाय प्रकृति एवं उद्देश्य को पूरी तरह से समाप्त कर दिया है। आशा है ये अध्याय आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा और इसके जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो भी आपको समझ में आए होंगे।